हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ बहुत ही चटपटी सी भरवा की रेसिपी लेके आ चुकी हूँ। जी हाँ, बहुत लोग भर के बनाते हैं, लेकिन जैसे ये मेरे मायके में बनता है, जैसे मेरी मम्मी और भाभी बनाती हैं, मैं उस तरीके से आपको ये भरवा मतलब कटे हुए भरवा की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, मतलब हर एक कोने में भरवा मसाले का फ्लेवर आ जाता है, जो कि खाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो इसे चलते हैं बनाने और मेरे तरीके से सीखने के लिए बने रहें हमारे साथ। और अगर ये रेसिपी पसंद आ रही है तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा केजी के करीब बैंगन लंबे वाले और इन्हें मैं बड़े बड़े पीसेस में काटूंगी। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल में पानी ले लिया है ताकि ये हमारे काले ना पड़े। तो बीच से भाग करके सिर्फ दो दो पीस करके हमें ऐसे ही बैंगन को काट लेना है। और I am sure ये रेसिपी आपको और आपके घर वालों को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आप अगर भरवा बैंगन बनाते हैं तो मेरे इस तरीके से भरवा अगर बनाएंगे बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे हमारे सारे बैंगन कट चुके हैं और अब पानी से निकाल लेंगे। और अगर मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और यहाँ पे मैंने ले लिया है तीन से चार बड़े साइज़ के, मतलब मीडियम साइज़ के आलू और उन्हें बीच से कट कर लिया है। और फिर यहाँ पेस्ट बनाने के लिए लहसुन, चार हरी मिर्च और प्याज। अब यहाँ पे मैं इन्हें पेस्ट नहीं बनाऊंगी, मतलब दरदरा कर लूँगी। अगर आप भरवा भरते हैं तो उनके लिए पेस्ट बेस्ट रहता है, लेकिन यहाँ मैं कटिंग करके बना रही हूँ तो मैं इन्हें दरदरा पीस लूँगी। आप इस तरीके से ज़रूर एक बार अपने घर पे ट्राई करें। और यहाँ पे मैंने तब तक कढ़ाई चढ़ा दिया है। लोहे की कढ़ाई में भरवा की रेसिपी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बनके रेडी होता है। और यहाँ पे मैंने भूनने के लिए आलू को डाल दिया है ऑयल और उसमें सारे आलूओं को ऐसे ही डाल दूंगी।
और अभी वीडियो को छोड़ के बिल्कुल भी ना जाइएगा, क्योंकि आगे बहुत सारे ट्विस्ट होने वाले हैं। तो मतलब पूरा देखें तभी आपको पता चलेगा कि मेरे तरीके से भरवा की रेसिपी कैसे बन के रेडी होगी। और आप इसे अपनी छोटी मोटी घर पे पार्टी पे भी ये रेसिपी बना सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मेरे आलू गोल्डन हो चुके हैं और गोल्डन करने से टेस्ट भी बढ़ जाता है और हमारे आलू पक जाते हैं और इन्हें अब हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से कलर आ चुका है, जो देखने में और खाने में दोनों में भी टेस्ट बढ़ाएगा। और जो एक्स्ट्रा ऑयल है उसे मैं निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैं पंच फोड़न तड़का डाल रही हूँ, इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है। और फिर ये जो लहसुन, प्याज और मिर्च का दरदरा किया हुआ था उसको इसमें डाल देना है। और जब तक गोल्डन ना हो जाए, मतलब अच्छे से पक ना जाए, तब तक हमें ऐसे ही इन पेस्ट को अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए हल्का सा कलर आ चुका है। और अब यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे ताकि कलर आ जाए और देखने में भी बहुत ही अच्छा डिलीशियस लगे। तो इस तरीके से ये हमारी रेसिपी बनेगी। और यहाँ पे जो कटे हुए बैंगन थे उनको हम डाल देंगे। एक एक मतलब पका पका के हल्का सा डालना है, एक साथ आलू और बैंगन नहीं डाल देना है। मैंने कहा ना मेरे इस वीडियो के ज़रा सा भी स्किप ना करें। और इसे मैं पाँच मिनट ढक के रख दूँगी पकने के लिए। और तब तक मैं चलती हूँ भरवा मसाला रेडी करने। यहाँ पे सबसे पहले मैं डालूँगी धनिया टू स्पून और वन स्पून सौंफ, वन फोर्थ स्पून मेथी, वन फोर्थ स्पून कलौंजी, हाफ स्पून जीरा। कलौंजी हम ज़रूर डालेंगे क्योंकि भरवा में कलौंजी ज़रूर पड़ता है, बस इसकी क्वांटिटी थोड़ा कम रहेगी। और चार लाल मिर्च और इन्हें गोल्डन होने तक हम स्लो फ्लेम पे भून लेंगे। तो ये हमारा रेडी हो चुका है और अपने गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद और ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पे हमारे मसाले जो हैं वो ठंडे हो चुके हैं और इन्हें मैं दरदरा पीस लूँगी, मतलब पाउडर फॉर्म में हमें नहीं पीसना है, दरदरा रहे। और तब तक हम देख लेते हैं कि हमारा बैंगन थोड़ा सा पक चुका होगा। तो ये देखिए हमारे बैंगन जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं और इन्हें अच्छे से हम चला देंगे। और बने रहे हमारे साथ SAAS BAHU AUR DUNIYADARI के साथ। और आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ अब आलू भुने हुए, क्योंकि हमारे आलू पक चुके हैं इसलिए मैंने बैंगन के साथ नहीं डाला है। और अब यहाँ मैं डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और डेढ़ चम्मच ये हमारी खटाई पाउडर है। आप अगर बड़ी मतलब कल्ली वाले डालने चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और स्वादानुसार टू पिंच हींग। और इन सबको एक साथ डालकर अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा अच्छे से पक चुका है और दो मिनट के लिए और ढक देंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से एक साथ मिल जाएं। तो ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं और इस स्टेज पे मैं डालूंगी जो हमारा दरदरा किया हुआ मसाला है। तो ये देखिए हमारा पाउडर रेडी है और इसमें मैं तीन से चार चम्मच डालूंगी कलौंजी मसाला, मतलब भरवा मसाला। आप इन्हीं मसालों को ऑयल के साथ मिला के भर देते हैं और मैं उनको ही ऐसे ही कट करके अच्छे से, तो इस तरीके से आपके सारे भरवा मसाला अच्छे से मिल जाते हैं। और मुझे पता है आपको इस तरीके से हमारी ये बैंगन की भरवा सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो ऐसे ही अपने SAAS BAHU AUR DUNIYADARI को सपोर्ट करते रहें। ऐसे ही मैं आपके साथ न्यू न्यू रेसिपी शेयर किया करूँगी। तो अब इसे मैं करती हूँ सर्व और आप इसे रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आप अपने पार्टी में भी चार चांद लगा सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पे बनाएं, अपने फैमिली के साथ, अपने गेस्ट के साथ इंजॉय करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि कैसे लगी आपको ये डिलीशियस सी बैंगन भरवा की रेसिपी मेरे मायके के तरीके से।
और खाओ पियो और एंजॉय करो। अपने अनुभव SAAS BAHU AUR DUNIYADARI के साथ ज़रूर शेयर करो। तब तक के लिए बाय बाय।